चल चत्रभ्यान की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं पर जमीन बचानी है तो अंदौलन करने पड़ेंगे फसलों के रेट कम फसल हमारी दिन के उजाले में नहीं बिखती है यह सडियंत रहा है जमीन के रेट महेंगे होगे तो किसान बरबाद होगा किसान अपने खर्चे चलाने के लिए जमीन बेचना है हमारा आंदौलन फसलों का है जमिननों के आंदौलन नहीं कोई भी इंड़स्ट्री जवाला आप देखो के के सड़कों के अफ़र की पूरी जमीन उनके पास मुचने गही तो किसानों बोजबान साथियों सैयुक्त मोर्चे के समस्त लिडरगंग पत्रकार बंदू पुलिस परसासन के लोग जो मुटे बताए पिछले तीन साल जो आंदौलन चले जब हम यहां से गए तिली से जो सिजुक्त मोर्चे का एक आंदौलन चला बड़ा पुरे देश बर के किसा उसमस्त शामिल हुए बहुत से पत्रका केते हैं जी सरकार बात्चीत करना चाहते हैं बात नहीं करते हैं तो हम यह बता जाना चाहते हैं के 22 जनौरी 2000 इसकीस के बात में सरकार ने कोई बात किसान सिंगर्टरम से नहीं की यह सरकार जूट बोलती है यह देश के सामने भी जूट बोलती है यह मीडिया के सामने भी जूट बोलती है जब बात्चीती नहीं करनी तो समधान कहां करेगी तो देश में आंदोलन चले हुए हैं सब्सक्राइब बहुत आंदोलन दिखाई नहीं देरें क्योंकि करना चाहते कांदोलन और बिहार कांदोलन होगा तो दिखाई नहीं देता दिए लेकिन ये विचार धाराओं के आंदोलन है पूरे देश में जब सईयुक किसान औरचा दिल्ली में आंदोलन कर रहा था उसके बाद में अप अपनी स्टेट में सब लोग गए वाइक पे स्टेट के खिलाफ सेंटर के खिलाफ अपने जिले के खिलाफ क्योंके इशू तो गा किसान संगठन कम्यों हैं वहाँ पे सरकारे हावी हैं देश में किसान संगठन बड़े हैं सईयुक्त मोर्चे नहीं कहां कि आप अपना जंडा रखो आप अपना जंडा रखो अपना बेना रखो अपनी मिटिंग करो लोकल में जब सईयुक्त मोर्चे की मिटिंग हो तो इ बचना जैसे बहुत प्रेस आपको बताएगी जी बातचीत करो सरकार बहुत काम कर रहे हैं आप से हाँ करवाएगी आप फूल गारे की कोशिश करेंगी लेकिन उलजना नहीं है सरकार कोई काम नहीं कर रहे हैं अगर ये सरकार किसी पाल्टी की होती तो ये बातचीत करती ये सरकार फूल जी पत्यों का एक गैंग है उस गैंग की पाल्टी है उसने इस देश में कब्जा किया है ये पूल जीवाद है देश में और ये पूरी दुनिया में चला हुआ है यहाँ पुक्साने की कोशिश करेंगे आपको ड़ाने की कोशिश करेंगे आपको धमकाने की कोशिश करेंगे जैसे यहाँ पर हुआ कि दिल्ली में परमिसन दे दी परमिसन दे दी लेकिन रात को भी जितने भी लोग आ रहे उनको रेल्वे स्टेसन पर उस्टा गया जितने भी अगर बसे बेच जी तो बसुआ लोग को पिटाई करी उनकी बसे लेकर बेच चलेगे तो गाउं सब भीड़कर से आईगी तो ये काम ये कर रही है ड़ड़ाने का काम भी करेंगे और अगर आप लोग डड़े तो ये आगली नजर इनकी अपकी जमीन पर है क्योंकि जमीन बचानी है तो अंदोलन करने पड़ेंगे फसलों के रेट कम फसल हमारी दिन के उजाले में नहीं बिखती है जमीन हमारी रात के अंदेर में बिख जाती है ये सडियन तरह जमीन के रेट महेंगे होगे तो किसान बरबाद होगा किसान अपने खर्चे चलाने के लिए जमीन बेचना है हमारा आंदोलन फसलों का है जमीन दों के आंदोलन नहीं कोई भी इंड़ेस्ट्री जवाल आप देखोगे किसान जमीर से उनके बच्चे नफरत करेंगे इसमें काम नहीं है लेकिन जो इंड़ेस्ट्री जवाले जमीन खरीद रहे वे क्या करेंगे तो आपको आंदोलन और संगठन बनाने पड़ेंगे संयुक्त मौर्चा है इसको तोड़ने का काम सरकारे करेंगे अभी ध्यान लख रहना अभी देश में और किसान संगठन बनेंगे अभी देश में जातिगत किसान संगठन बनेंगे अभी देश में छेत्र के किसान संगठन बनेंगे फसलों के अलग-अलग किसान संगठन बनाएंगे आंदोलन चलेंगे उसको किसी स्टेट का आंदोलन बताएंगे एक कॉम्मिनेटी का आंदोलन बताएंगे क्योंकि जिस तरह के आंदोलन चले हुए है उससे क्या हासिल हो रहा है उससे हादिशिल हो रहा है कि देश में एक सिक समाज को बतनाम करनी की बड़ी साजिस चली हुई है क्योंकि सहीग तुमोर्चा इकटा था खासकर कर जो पंजाब के लोग थे वे इकटे थे जब दिली से गए तो सब लोग इकटे गए लेकिन आज हुआ क्या पुरा देश पंजाब की तरफ देखता है पंजाब जैसे आक बड़ता है तो हरियाना देखता है पुरा सहीग तुमोर्चा देश वर में है लेकिन हमने कहा कि हम उन्हें किसान संगठन जो है जो किसान हैं उनके साथ में सब वे जो किसान प्रत्याचार हुआ है ये देश का किसान उनके साथ में है अमें एक शे में मेरी कमेटी जो तालमिल कमेटी है वो कमेटी बनी है वो कमेटी बाचीत करें देश में जब भी बड़ा आंदोर अनुद थो सब लोग इखटते आंदोर निकरए उसे एक बड़ी ताकत मिलेगी पर इसके लोग जो पूजते हैं उसको सवाल का जवाल हम दे सकते हैं उसमें हमारी कमेटी बाची तुमसे करेगी कर भी रही है इखटे फोने चाहिए साथ आप जो भी यहां पर कमेटी के फैसले उपे हैं जो यहां पर परस्ताओ जो अपने हक्वक्त रहें जो आपको बताए गए हैं उन परस्ताओ पर सबकी सहमती है और हमारा पूरा विरोग सरकार का विरोग रहेगा जो भी सरकारे किसानों के खिलाफ फैसले लेगी हमारा उसके खिलाफ आंदोलन जारी रहेगा यह सब यहां पर जो प्रस्तार आप को दिये उसमें सब लोग उन्हें आपने सुने वे जो भी सरकारे किसानों के खिलाब फैसले लेगी हमारे वे आंदोलन उनके खिलाब जारी रहेगे वो किसी भी पार्टी की सरकार हो हमें किसी से कोई लगाव नहीं है वो यह समझें कि हमको लगावें किसी से नहीं जहां पर स्टेट में जिसकी पार्टी है वो किसान का चेहरा बने है उसकी सरकारे वो गाव का मजदूर का आदिवासी का चेहरा बने हमारे आंदोलन जारी रहेगे चेह हो मद्देपर्देश के हो चेह 36 गड़ के हो चेह बिहार के आपको के बिहार में हमारे लोग यहां पर बिहार के आए बिहार तो पूरा खता भी कर दिया जो बिहार का मजदूर पूरे देश में काम करता है तो बिहार का किसान है पूरे देश में मजदूर बनता है आप उसे बुज़ोगे तो आप उसे जादा जमिन दे उसके पास में है पुरे आदिवासी जो छेतर है चतिसगाठ बद्दे परदेश और बिहार जारखंट जिस तरह से जंगलों को काटा जा रहा है वे किसान भी आदिवासी आए हुए हैं आपके बीच में उनकी ट्रेन लेट है आदा गंटे बाद में आपको यहीं दिखाई देंगे बहुत लोग आज आदिवासी संगठन आपके साथ में आज कास्वीर और सिरिनगर का किसान संगठन जो वहाँ का किसान है आपके साथ में और सजी तुमोर्चे पे उसकी विश्वास है उसकी नजले है है यहाँ आप भी सेईक्ट मोर्चे पे काम हो ला है तो आप लोग जो आएे आपका धंडवाद है सभी का और जो यहाँ पे प्रस्ताओं पास करेंगे हात उठाक के सब हुए उन प्रस्ताओं को पास करें सभी लोग आत उठाते रहें आपका दंदवाद जैहिन जैभाराद वहे गुर्जी का खालशा वहे गुर्जी की प्रक्रेश वहे